Hello everyone, this is class 1 subject EVS take out semester 1 book page number 122 lesson 2 chapter number 2 है आपका Home sweet home होम और स्वीट होम होम क्या होता है? होम मीन्स होता है घर, है ना? होम मीन्स क्या होता है? घर। और स्वीट होम मतलब प्यारा घर, है ना? जिसमें हम सब मिलकर हमारे फैमिली मेंबर्स रहते हैं, उसको बोलते हैं होम। एक वर्ड आपने सुना है हाउस। हाउस मीन्स क्या होता है? मकान। हाउस मीन्स क्या होता है? मकान। और होम मीन्स होता है घर। ठीक है, तो अभी हम, मैं आपको हाउस और होम के बारे में थोड़ा और आगे बताऊंगी। इससे पहले घर, हाउस, मकान कितने तरह के होते हैं, टाइप्स ऑफ हाउसेस पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? टाइप्स ऑफ हाउसेस। देखिए फर्स्ट पिक्चर में क्या दिख रहा है आपको? कच्चा हाउस, है ना, मिट्टी से बना हुआ है जो घर, उसको बोलते हैं कच्चा हाउस। फिर जो सीमेंट से बनता है, सीमेंटेड, है ना, उसको बोलते हैं पक्का हाउस। और जो देखिए गांव में होती है झोपड़ी, जिसको बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं हट। आया समझ में? अभी आप वैसे तो हाउसेस बहुत सा, बहुत तरीके के होते हैं, बट अभी मैं आपको फर्स्ट क्लास के हिसाब से तीन तरह के घर बता रही हूँ, कच्चा हाउस, पक्का हाउस एंड हट। इन सब के बारे में आपने सुना होगा। चलिए आ जाइए पेज नंबर 122, आपका लेसन स्टार्ट करते हैं हम। लेसन स्टार्ट करने से पहले आपको एक एक्टिविटी दी है, draw lines to match the things with the rooms in which they belong. यहाँ पर आपको फोर थिंग्स बनी हुई है और बीच में रूम्स के नेम लिखे हुए हैं। हमारे घर में बहुत सारे अलग-अलग रूम होते हैं, तो उन कौन सी चीज़ कौन से रूम में होती है वो आपको यहाँ पर मैच करके बताना है। सबसे फर्स्ट पिक्चर किसका है? बेड का। किसका है? ये क्या है? Bed, B E D, bed. Bed, bed कहाँ होता है? किचन में, बाथरूम में, लिविंग रूम में, बेडरूम में। कहाँ होता है? बेडरूम में। तो आप उसको बेडरूम से मैच कर देंगे। नेक्स्ट पिक्चर किसका है? ये क्या है? स्टोव, है ना, गैस चूल्हा जिसको हम बोलते हैं। ये कहाँ होता है? किचन में। कहाँ होता है? किचन में। बकेट, ये क्या है? बकेट, बाल्टी, है ना, कहाँ होती है? बाथरूम में। कहाँ होती है? बाथरूम में, जहाँ हम नहाते हैं। लिविंग रूम, लिविंग रूम अब क्या बचा ये क्या है? सोफा। क्या है? सोफा। सोफा कहाँ होता है? Living room. Living room means जहाँ पर हम बैठ के टीवी देखते हैं, है ना? जहाँ पर गेस्ट आते हैं वो भी बैठते हैं। देखिए, we need a house to live in. हमें किस रहने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? मकान की। किसकी ज़रूरत होती है? मकान की। We live with our family in our house. हम मकान के अंदर हमारी फैमिली के साथ में रहते हैं। We live with our family in our house. A house become a home. House एक मकान कब घर बन जाता है? When a family lives in it. समझ में आ रहा है? हाउस मीन्स मैंने क्या बताया था? मकान। और होम मीन्स बताया मैंने आपको घर। एक मकान घर कब बन जाता है? When a family lives in it. जब उसमें हमारी फैमिली रहने लग जाती है तब वो होम बन जाता है। Home sweet home, है ना? अब आपसे पूछना चाहूंगी कि हमें हमारा जो मकान है वो किन किन चीज़ से प्रोटेक्ट करता है, किन किन चीज़ों से बचाता है? यस, किन किन चीज़ों से बचाता है? प्रोटेक्ट फ्रॉम कोल्ड, ठंड लगती है, हम हमारे घर में रहते हैं तो हमें ठंड कम लगती है, जैसे ही हम बाहर निकलते हैं तो हमको ठंड ज़्यादा लगती है, है ना? प्रोटेक्शन फ्रॉम हीट, हम घर में रहते हैं तो हमें सूरज की गर्मी, जो गर्मी होती है वो नहीं लगती है, है ना? घर में रहते हैं तो जैसे ही घर से बाहर लग, निकलते हैं तो कितनी तेज धूप लगती है, है ना? प्रोटेक्शन फ्रॉम रेन, घर में रहते हैं तो हमारे पास बारिश भी नहीं आती है, बाहर निकलते ही हम गीले हो जाते हैं, है ना? प्रोटेक्शन फ्रॉम विंड, तूफानी हवा चल रही हो तो भी हम प्रोटेक्टेड रहते हैं। तो the home protect us from heat, cold, wind and rain. इन चार चीज से हमको बचाता है। Page number 123, page number 123।
Our house protects us from heat and cold, गर्मी और सर्दी, विंड हवा, द रेन बारिश, वाइल्ड एनिमल्स जंगली जानवरों से भी हमारा घर हमें बचाता है, है ना। Next, big and small houses. आपने देखा है कि कुछ घर छोटे होते हैं और कुछ घर बहुत बड़े होते हैं, है ना। We see many kinds of houses around us. हमने हमारे आसपास बहुत सारे घर देखे हैं। कुछ घर बहुत छोटे होते हैं, कुछ घर बहुत बड़े होते हैं। A house may be big और स्मॉल। हाउस दो तरह के होते हैं, या तो वो बहुत बड़ा होगा या छोटा होगा। Big houses has many room. Big house होगा उसमें बहुत सारे रूम्स होते हैं। ये एग्जाम्पल देखिए, आपको मैंने नीचे दिखाया है। और स्मॉल हाउसेज है फ्यू रूम्स। मैनी मतलब बहुत ज़्यादा, फ्यू मतलब कम। तो ये आपको देखो छोटा सा मकान दिख रहा है, इसमें कितने कमरे होंगे? ओनली टू रूम्स। तो ये कौन सा हाउस हो गया? स्मॉल हाउस, है ना। और ये देखो बाहर स्विमिंग पूल है, गार्डन है और इतने सारे रूम्स दिख रहे हैं। तो ये कौन सा हो गया हाउस? बिग हाउस। कौन सा हाउस हो गया? Big house. नेक्स्ट, आया समझ में आपको कि बिग हाउस और स्मॉल हाउस कैसा होता है। अब हम चलते हैं वानीज हाउस। वानी के घर में चलते हैं हम। Vani's family lives in Kanpur. Vani की फैमिली कहाँ रहती है? कानपुर में। They lived in a big house. अभी हम बिग हाउस के बारे में पढ़ रहे हैं। वानी कौन से घर में रहती है? बिग हाउस में। तो बिग हाउस है मतलब उसके घर में बहुत सारे रूम्स होंगे। तो their house has these rooms. तो उसके घर में जितने भी रूम्स हैं उनके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। This is the living room. They sit here with their guest. ये कौन सा रूम है? लिविंग रूम। कौन सा रूम है? Living room. लिविंग रूम में हम क्या करते हैं? जो भी मेहमान आते हैं वो भी यहाँ बैठते हैं, हम भी बैठते हैं और टीवी देखते हैं, है ना। तो लिविंग रूम एक बैठक रूम जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, उसको बोलते हैं। नेक्स्ट, ये तो आपको पिक्चर से ही पहचान में आ गया होगा, जहाँ पर बेड पड़ा है वो कौन सा रूम हो गया? बेडरूम। कौन सा रूम हो गया? बेडरूम। बेडरूम में हम क्यों करते हैं, क्या करते हैं? Rest and sleep here. Vani क्या करती होगी वहां पर? रेस्ट एंड स्लीप, सोती है वहां जाकर, आराम करती है। Next, this is the dining room. कौन सा रूम है? Dining room.
This is the dining room. कौन सा रूम है? डाइनिंग रूम। डाइनिंग रूम में क्या दिख रहा है आपको? एक टेबल है और उसके चारों तरफ चेयर्स लगी हुई है। मतलब हम डाइनिंग रूम में खाना खाते हैं। क्या करते हैं डाइनिंग रूम में? खाना खाते हैं, एक साथ फैमिली मेंबर्स के साथ बैठ के और खाना खाते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ रहा है हमारा kitchen. This is the kitchen. Vani's mother and father cook here. Kitchen सभी को पता है, किचन में हम लोग क्या करते हैं? खाना बनाते हैं। क्या करते हैं? खाना बनाते हैं। तो खाना कौन बनाता है? मम्मी। कौन बनाता है? मम्मी। तो ये क्या है? किसका पिक्चर है? किचन का। किसका है? किचन। ये कौन सा रूम है? Kitchen. Next, this is the picture of bathroom. किसका पिक्चर है? बाथरूम का। बाथरूम में क्या करते हैं? नहाते हैं। क्या करते हैं? नहाते हैं। पेज नंबर 126। अभी तक हम वानी के घर के बारे में पढ़ रहे थे, अब हम पढ़ेंगे राजीज हाउस। वानी बिग घर में रहती थी, कानपुर में रहती थी और वो बिग हाउस में रह रही है। बिग हाउस में इतने सारे रूम्स हैं। अभी ये राजी, राजीज हाउस। अभी हम किसके बारे में पढ़ेंगे? राजीज, राजी के घर के बारे में पढ़ेंगे। She lives with her mother in a small house. Raji कैसे घर के घर में रहती है? स्मॉल हाउस में। कैसे घर में रहती है? स्मॉल हाउस में रहती है उसकी मम्मी के साथ में। किसके साथ रहती है? उसकी मम्मी के साथ में। Her house has one room and a bathroom. उसके घर में एक ही रूम है और एक बाथरूम है, इसलिए उसका घर बहुत छोटा है। इसके घर में कौन-कौन से रूम नहीं है? लिविंग रूम नहीं है, बेडरूम नहीं है, है ना। ओनली एक ही रूम है, उसमें किचन भी है और वो वहाँ स्टडी भी करती है, है ना। और एक बाथरूम है जहाँ पर वो नहाते हैं। She loves her house, फिर भी वो उसके घर से बहुत प्यार करती है। Raji helps her mother to keep the house clean. Raji उसकी मम्मी की हेल्प करती है क्या करने में? घर को क्लीन रखने में, है ना।
Next, let us revise. अब हमारा चैप्टर फिनिश हो गया। अभी वापस से हम शुरू से क्या-क्या पढ़ा उसको थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं। A house is a home when a family lives in it. एक मकान घर कब बन जाता है? जब उसके अंदर फैमिली रहने लग जाती है। यही बताया था। A house protect us from sun, wind, rain and wild animals. House हमको किन किन चीज़ों से बचाता है? Sun, sun means heat, wind हवा, रेन बारिश, वाइल्ड एनिमल जंगली जानवर, है ना, और ठंड, ठीक है। Some people lives in a big house, कुछ लोग बड़े घर में रहते हैं, जैसे कि ये। Some people lives in small house, small house है ना, बिग हाउस जिसके अंदर बहुत सारे रूम्स हैं, और स्मॉल हाउस जिसमें ओनली वन और टू रूम्स हों, तो वो होता है small house. Let's page number 127, page number 127, 127 पे आपको क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया है? Fill in the blanks, choose words from the box. तो आप बताएँगे मुझे, अ बिग हाउस है, big house has a many, बड़े घर में बहुत सारे क्या होते हैं? मैनी रूम्स। क्या लिखेंगे? Many rooms. We cook food in the, हम खाना कौन से रूम में बनाते हैं? किचन में। कहाँ बनाते हैं? किचन में। We eat food in the, कौन से रूम में हम खाना खाते हैं? टेबल थी जहाँ पर चेयर रखी थी चारों तरफ, टेबल के चारों तरफ, कौन सा रूम है वो? डाइनिंग रूम। कौन सा रूम है? Dining room. We have a dash in the bathroom. Bathroom में हम क्या करते हैं? बाथ। क्या करते हैं? बाथ। तो we have a bath in the bathroom. We have a bath in the bathroom. Okay, thank you.